नमश्कार सस्रीकाल मैं हूर विंदर सिंग और आप देख रहे हैं हमारा चैनल प्रॉपर्टी अपडेट्स बहुत दमांड है प्लॉट्स की और प्लॉट्स सथे लेने के चक्कर में बहुत लोग बहुत सी ऐसी लोकेशन में फस रहे हैं जहांपे इलीगल नेरियां ही और प्रोव बाद में हुण हैं उनको समस्याओं का सामना करना पड़ता है और बाद में फिर वो किसी और को ढूनत गया हूँ जहां ही legal area है माने सस्ते के चक्र में वहां पर 6000 में पलॉड लिया था कोई और बता दो कोई वहां मेरे को निकाल कि किसी और को बसा दो तो हम जोड़ जाते हैं कि sir को पहले वेरिफाइ करा लें तो हमारा जो सर्वेस है वेरिवकेशन की उसके सिर्फ 1100 रपे चार्ज़ हैं और अगर आपको दस बारा पांच अंदरान लाग की प्रॉपर्टी करीज रहे हैं तो 1100 रपे पहले खर्च लें तांके बाद में फस्त न जाएं तहसील के अंदर ह प्रॉपर्टी करने के बाद आपको उस कुए में गिरने वाली जो प्रॉसेस है उससे बच सकते हैं तो हम चाते हैं कि आप अपने खून पिसीने की कमाई वहीं इन्वेस्ट करें जहां पे लीगल एरिया हैं तो ऐसे एक लीगल एरिया में आज हम खड़े हुए हैं जहां पर प्लॉट का रेट साड़े चौदा चौदान हजार के अंदर आपको मिल जाएगा यह कही है कि लीगल एरिया में सबसे सस्ता रेट है पांचे प्लॉट बचे हुए हैं पीछे घर बन रहे हैं उधर भी घर बन रहे हैं उधर आपको दिखा देते हैं कि अधर भी कैमरा म सामने जो आपको दिखाई दे रहा है यह ओल्ड कंसेक्षन है अब यहां पर पेड लगे हुए है और सी वरेज का निक्षन यहां पर कर दिया है पानी कर दिया है घर आप देख रहे हैं और सडक यहां पर अलड़ी बनी हुई है चोटा सा यहां एक गेट है यह 35 फिट का जो यहां पर गेट लग जाएगा पिलर यहां पर खड़े हैं और इस पिलर के अंदर के जो एरिया के प्लॉट होंगे यहां पर कोई 25 से 30 फिलॉट है टोटल जो खरड़ मिंस्पल कमेटी का पार्ट है ओल्ड कमेटी का फ्रेश नहीं को नया एरिया नहीं आया ओल्ड और यहा प्लाइम मिल जाएगा अभी यह खाली जमीन जो पड़ी है इस पर भी प्लोटिंक होनी है इस पर फ्लैट बनेंगे का बनेगा वह बात की बात है लेकिन यह जो रोड है यह और बनी हुई है यह सरकार ने बनाई है अभी थोड़ी ज़र पहले ज़ो इलक्शन से पहले यह स यहां पे डला हुआ है और यह इंटरलॉक टाइल जो है सरकार ने लगाई हैं बिल्डर ने लगाई हैं बिल्डर का एरिया आगे से स्टार्ट होता है उसके अंदर वो बाद में लिखाए इस तरफ कोठिया नजर आपको आ रही है चलते रहें मंजीजी थोड़ा सा और गाइ है तो लेटेस कोठिया भी मंजीजी दिखा दें आप एक पर यहां पर टूलड का भी बोड़ लगा हुआ है उस तरफ वह भी आप दिखा दें टूरूम सेट यहां पे है तो यह स्ट कोठिया और इसकी पीछे औल्ड पॉपोलेशन है जो खरड का शहर है तो अगर आप कोई चिंता नहीं रहेगी कल को लोन भी मिल जाएगा और यह सारी सुवजाएं अगर आप लेना चाते हैं शेहर के अंदर है बिल्कुल यहां से बाहर निकलोगे में रोड को आप टच कर जाओगे यहां से दो किलो मेटर के ओपर आपको में खरड का बजार मिल जाएगा फ्लायावर तक पहुंचने में आपको यहां से दो किलो मिटर में तीन मिंट लग सकते हैं चार मिंट लग सकते हैं उसके बाद आपने फ्लायावर चटना और सीधा चंडीगड तो फ्लायावर जहां से स्टार्ट होता है वहां से चंडीगड आपको 10 मिंट में आप पहुं नहीं को दिख्कत वाली बात नहीं है, प्लॉट भी 5-6 ही बचे हैं, कुछ जादा प्लॉट भी नहीं बचे हैं, तो मैं ये रिक्मेंड करूँगा आपको, कि आप एक बार नीचे फोन नंबर दिया हुआ है, एक बार कॉल करके इस साइट को जरूर देख लें, अगर आप प और आप दूण रहे हैं, तो मार्केट का जो प्राइड है, वो सो गजी कोठी का जो 40,00,000 से उपर का है, कोई 43,00,000,000 है, मतलब इवन के इसकी लोकेशन के, हम एक किलोमीटर पर जो घर बने होई है, जिसको विलाज कहते हैं, उनका जो रेट है, सौगज का वो तरतालिस ल तो इसके अंदर आपका अपना घर बन जाएगा तीस लाख में अगर आप कम बजट में अपना घर जा रहे हैं तो यह एक अच्छी ऑप्शन है लोन आपको कर्सक्शन का यहां पर आराम से मिल जाएगा मैप यहां पर अलड़ी पास है घर आप देख रहे हैं बन रहा है आपका घर भी यहां पर वैसा ही बन जाएगा को रॉपटी वेडिवकेशन सर्वेश जो हम दे रहे हैं बहुत सी नोग उसका फैदा उठना पर रही आ ऊठा रहे हैं कल मेरे को एक फोन आया उन्होंने बोला कि मेरे को धर्दा ससिन्थ है उन्होंने आपका नंबर दिया है फ्राप्ति empatty नहीं से वेरिटक हाले यह सारा कुछ हम दे रहे हैं, फसिल्टी जो लोगों के लिए अगर आपको प्रापटी पसंद कर रखी है, चंडीगर के पास में, जामपुर एक ऐसा अरिया है, बढ़ माजर एक ऐसा अरिया है, तो प्लीज वहाँ अवाइड करें, कल को आपको दिक्का आता सकती है, और इस अरिया है, यह आपके लिए अच्छी आप्शन हो सकती है, हमारी वेबसाइट प्रापटी अप्डेट्स.co.in पे जाएं, उस पे सर्च करके, आप अपने बजट के अंदर, जितनी भी प्रापटी अवेलेबल हैं, उन सब की वीडियोस वहाँ देख सकते हैं, आज के लिए